हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैम फिर से आई हैं आप सबके सामने एक और नई hindi की राइम लेकर। और आज की हमारी hindi की राइम का नाम है देखो एक डाकिया आया। आपको पता है डाकिया कौन होते हैं? बताइए। पोस्टमैन। पोस्ट मतलब वो हमारे लेटर्स को क्या करते हैं? पोस्ट करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाते हैं। इनका जो यूनिफॉर्म होता है वो खाकी रंग का होता है, ये देख रहे हैं आप। अच्छा, पहले क्या था कि पहले मोबाइल फोन्स वगैरह कम होते थे, है ना, टेलीफोन्स भी कम थे। तो पहले एक रिलेटिव दूसरे रिलेटिव का हाल चाल पता करने के लिए किसका यूज़ करता था? चिट्ठी यानी पत्र का यूज़ करता था। और वो फिर उस चिट्ठी को पोस्ट करते थे और फिर वो पोस्टमैन यानी डाकिया उस लेटर को उनके रिलेटिव तक पहुंचाता था। तो ऐसे हम एक दूसरे का हालचाल पता कर दिया करते थे, जो हमारे बड़े थे, हमारे एल्डर्स थे। तो चलिए आज हम hindi की कविता लर्न करेंगे जिसका नाम है देखो एक डाकिया आया। देखो एक डाकिया आया, थैला एक हाथ में लाया, पहने है वो खाकी कपड़े, कभी न बिगड़े कभी न अकड़े, चिट्ठी में संदेशा आया, शादी में है हमें बुलाया। अब आप सोचेंगे कि पोस्टमैन शादी का कार्ड लेकर आ रहे हैं, क्योंकि पहले क्या था, एक जगह से दूसरी जगह जाने में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता था। तो वो क्या करते थे, वो चिट्ठी में ही लिख देते थे कि आपको इस दिन शादी में यहाँ पहुँचना है, तो बस उसको वो पोस्ट करते थे। तो वैसे वो शादी का जो निमंत्रण पत्र होता है, इनविटेशन कार्ड, वो वैसे वो डाकिया के थ्रू एक दूसरे के घर पहुंचा करता था। ठीक है, तो चलिए एक बार फिर से पढ़े। देखो एक डाकिया आया, थैला एक हाथ में लाया, पहने है वो खाकी कपड़े, कभी न बिगड़े कभी न अकड़े, चिट्ठी में संदेशा आया, शादी में है हमें बुलाया। It means जो डाकिया चिट्ठी लेकर आया है, जब उन्होंने पढ़ा तो तब उन्हें पता चला है कि इसमें क्या मैसेज है, कि इसमें शादी में बुलाया गया है। तो आपको इस hindi की राइम को घर पर लर्न करना है। आप एक्शन कर सकते हैं, आप प्रॉप्स का भी यूज कर सकते हैं। ओके, तो चलिए मैम फिर से आएंगी एक और नई hindi की Rhyme लेकर। तब तक के लिए good bye and take care.